हाँ जी, वॉइस चेक करिए। Very very good evening, voice आ रही है आपको? आज एक और लॉ का चैप्टर खत्म करा रहा हूं, क्योंकि जो हमारा फिफ्थ यूनिट है ना, उसमें थोड़ा सा लॉ का टच है, लॉ का कुछ पार्ट आ जाता है, इसलिए मैं पहले ये करा देता हूं। और जो बच्चे अकाउंट्स जिन्होंने लॉ नहीं पढ़ा उनके तो मान के चलो बेनिफिट ही है उनका। आपका भी जो इंटरनल वगैरह हुआ होगा, और आप सभी को पता है जो भी चैप्टर करा लें, आज भी मैंने एक वीडियो डाला है कि लॉ आप अगर ढंग से करते हो तो पंद्रह घंटे बहुत है पूरे लॉ को खत्म करने के लिए, इससे ज्यादा टाइम मेरे हिसाब से नहीं चाहिए। चलिए एनीवेज स्टार्ट करते हैं फटाफट से। देखिए बिल्कुल करा देंगे स्टेटमेंट ऑफ इक्विटी। चलिए सर, हमारा है ARTICLES OF ASSOCIATION. इससे पहले अगर हम बात करें तो हमने क्या करा था, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। हमने इससे पहले चैप्टर की बात करें तो हमने करा था finished memorandum of association. Sir memorandum of association क्या था? इसके अंदर मेनली छह बातों का जिक्र किया गया था। नंबर वन कि आपका नेम क्या होना चाहिए और नेम को बदलने के क्या-क्या प्रोसीजर हो सकते हैं। नंबर टू, आपका सिचुएशन क्या होगा, यानी आपका एड्रेस क्या होगा। नंबर तीन, आपके ऑब्जेक्ट्स क्या होंगे। नंबर चार, आपका लाइबिलिटी क्या होगा। नंबर पांच, आपका कैपिटल कैसा रहने वाला है। और नंबर छह, मेंबर के बारे में बात कर रहा था। अगर हम इसको ध्यान से देखें तो ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है कि what is the work, what is the work, company किस चीज का काम करने वाली है। अब कंपनी ने डिसाइड कर लिया भाई हम ये काम करेंगे, ऐसे काम करेंगे, हम इस चीज का काम करने वाले हैं, लोन लेके काम करेंगे, नहीं करेंगे, वो सारी चीजें इसके अंदर लिखा हुआ है। अब ये मेन मेन पॉइंट तो हमारे हैं, इसको करना कैसे है, ये सारा काम छह के छह पॉइंट में से कुछ ऐसे वर्क है कि इसको करने का आपको मेथड, तरीका, कब क्या एग्जीक्यूशन होगा, तो इन सभी को करना कैसे है, ये बातें लिखा होता है ARTICLES OF ASSOCIATION में कि आप इसको किस तरीके से इंप्लीमेंट करवाएंगे। ये कहां लिखा होगा सर? हमारे ARTICLES OF ASSOCIATION में लिखा होगा।
कि हम इसे इंप्लीमेंट कैसे कराएंगे। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि सर एमओए और AOA क्या है। एमओए और AOA दोनों ही कंपनी के एक डॉक्यूमेंट है जो रजिस्ट्रेशन कराने टाइम पे जरूरत पड़ती है, मैंने पहले ही बताया। अब रजिस्ट्रेशन कराने के टाइम पे जरूरत पड़ता है तो एमओए में तो मोटी मोटी बातें लिख दी जाती है कि हाँ बिजनेस स्टार्ट हो गया, लेकिन AOA में हम रूल एंड रेगुलेशन, इस काम को करने के लिए क्या रूल एंड रेगुलेशन फॉलो करेंगे ये बताते हैं। एक तरीके से ये भी हमारा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट ही है और ये इंटरनल होता है, ये वाला होता है पब्लिक, यानी कोई भी वेबसाइट पे जाके देख सकता है। AOA जो है वो इंटरनल डॉक्यूमेंट होता है किसी काम को करने का। और सर रूल एंड रेगुलेशन इसके अंदर क्या-क्या हो सकता है उन सारी बातों पे आज डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर और पूरा कंप्लीट चैप्टर कंप्लीट करेंगे। एमओए और AOA में से 100% क्वेश्चन पूछा जाएगा और ये करीब आप मान के चलो मोटा मोटा तो लगभग लगभग मैंने पहले जब स्टार्ट किया था तो 10 से 15 नंबर का ये वेटेज लेके आएगा तीन चैप्टर मिला के। और अभी आपके जो इंटरनल यूटी वगैरह आ रहे हैं, यूटी कहते हैं क्या कहते हैं, इंटरनल जो है उसके अंदर जो असेसमेंट हो रहा है एमसीक्यू बेस, उसमें भी काफी सारे इसके क्वेश्चंस होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम ARTICLES OF ASSOCIATION. क्या है सर ये? कुछ नहीं है, ये ये डॉक्यूमेंट है एक, नाम बहुत बड़ा है, किस चीज का डॉक्यूमेंट, जिसके अंदर सारे रूल एंड रेगुलेशन लिखे होंगे। ठीक उसी तरीके से जैसे आपके स्कूल के भी ना रूल बुक हुआ करता था, कुछ स्कूल में होता है कुछ में नहीं होता, कि सुबह हमें कुछ बच्चे का होता है रूल बुक के भैया सुबह प्रेयर के अंदर आना है। ये तो पता है कि स्कूल खुलेगा सुबह और बंद हो जाएगा दिन में 2 बजे और इसमें पढ़ाई होनी है, लेकिन अब पढ़ाई कैसे होनी है और बच्चे जब आएंगे तो क्या-क्या करना है, वो सारे रूल एक तरीके से ARTICLES OF ASSOCIATION में आ जाएगा। Sir sir ARTICLES OF ASSOCIATION की बात करते हैं, सबसे पहले मीनिंग की चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले क्या किसकी बात कर लेते हैं सर? मीनिंग। अगर विजुअल कम होगा नहीं, वैसे कोशिश है कि पूरा दिख रहा होगा अच्छे से। मीनिंग ऑफ AOA कहता है article of association is an important document, यानी एक कागज है जो कि प्रिंटेड होता है। ये ऐसा नहीं कि आप जैसे भी, किसका इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है? कंपनी का। It's contain, देखिए क्या कंटेंट, कंटेंट का मतलब इसमें क्या लिखा हुआ होगा, क्या लिखा हुआ होगा? Rule and regulation and by laws for the internal administration. Sir internal administration का मतलब कंपनी के अंदर किस तरीके से काम काज होगा उसे बोला जाएगा इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन। एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब क्या होता है? काम काज। अब एक्सटर्नल भी हो सकता है, इंटरनल भी हो सकता है। तो इंटरनल मतलब कंपनी के किस तरीके से किया जाएगा, किसका? Of company.
आर्टिकल रेगुलेट, आर्टिकल चलाता है the internal management of the company, यानी जो ARTICLES OF ASSOCIATION में लिखा है मैनेजमेंट को बिल्कुल उसी के हिसाब से काम करना है, उसके बियॉन्ड गया ना तो मैनेजमेंट और कंपनी दोनों लाइबल हो जाएंगे पेनल्टी के लिए। जैसे मैंने अपने ARTICLES OF ASSOCIATION में लिखा कि मैं कभी भी लाइफ में या फिर मैं सिर्फ 2000 रुपए का बॉन्ड इशू कर सकता हूं, मैंने यहां लिख दिया कितने का बॉन्ड इशू करूंगा मैं, सिर्फ 2000 का, लेकिन मैनेजमेंट ने 3000 का बॉन्ड इशू कर दिया। तो देखा जाए तो इसने कंपनी के रूल को तोड़ दिया, तो इसके लिए कंपनी लाइबल नहीं होगा, इसके लिए वो मैनेजमेंट, मैनेजमेंट का मतलब सर डायरेक्टर, सीईओ या फिर उसके जो मेन जो कंपनी को प्रवक्ता जिसे बोलते हैं, प्रमोटर, ये सभी लाइबल हो जाएंगे उसको पेमेंट करने के लिए। समझ में आई बात आपको? And the also govern the relationship between the companies and its आपका constitute member by the prescribe their rights and obligation. और मेंबर्स के राइट्स भी बताता है और उसके लाइबिलिटी भी बताता है कि शेयर होल्डर को कब पैसे देने हैं उसके पार्टली पेड अप वाले, शेयर होल्डर को कब नहीं देने, शेयर होल्डर को कब डिविडेंड देना है, डिविडेंड देने का तरीका क्या है। तो मेंबर कौन हो गया? Share holder. तो मैंने कुछ एक लाइन यहां से लिख के बेसिक बेसिक बातें करी है और नोट्स जो मैं आपको दूंगा और उसमें पूरा लिखा होगा, आप पढ़ोगे तो समझ में आएगा। तो बेसिकली अगर कंक्लूड करें ना एक शब्द में, what is the article of association? तो article of association is the rule and regulation of the company. ये रूल एंड रेगुलेशन होता है इसमें कंपनी में, और ये मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को सपोर्ट करता है कि उसको इंप्लीमेंट कैसे किया जाए। बस that's it, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है इसमें। सर आगे देखते हैं कंटेंट, मतलब सर इसमें लिखोगे कौन कौन सी बातें, मेन तो यही है सर, लिखोगे अगर ये समझ में आ जाएगा तो धीरे धीरे समझ लेते हैं। बहुत छोटा सा चैप्टर है ये। अरे चलिए, हाँ जी, क्या क्या बातें लिखोगे इसमें देखिए। कंटेंट मतलब इसमें क्या लिखा होगा, कहता है the article of association of company usually deal with the following matter. क्या क्या मैटर है देख लेते हैं भाई साहब। आपका definition of important terms and phases, कुछ टर्म्स होंगे उसके डेफिनेशन दिए होंगे। डेफिनेशन मतलब वो है क्या, जैसे मैंने बॉन्ड बोला तो इसमें लिखा जाएगा भाई बॉन्ड का मतलब सिर्फ बॉन्ड नहीं है, बॉन्ड के साथ डिबेंचर भी हो सकता है, यानी क्लियरिटी दिया जाएगा इसके अंदर, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या कहता है, share capital and rights attach to the differential class of shares. Sir ये क्या होता है डिफरेंशियल क्लास ऑफ शेयर्स? होता ऐसा है कि प्रमोटर बड़े चालाक होते हैं, उनको पता है कि भैया पचास परसेंट जिसने भी इक्यावन परसेंट शेयर खरीदा उसी का अधिकार हो जाएगा पूरी कंपनी पे। सीधी सी बात है, आपको ही पता है इक्यावन परसेंट आप किसी कंपनी के शेयर खरीद लीजिए, आपकी कंपनी है वो। तो प्रमोटर क्या करते हैं, दो प्रकार के शेयर इशू कर देते हैं। एक शेयर कर देते हैं पब्लिक के लिए, एक शेयर इक्वल टू वन वोट, और एक शेयर खुद को इशू कर लेते हैं वो, एक शेयर is equal to सौ वोट। यानी मेरे पास अगर एक शेयर है तो मेरे पास पावर है, एक बार मैंने हैंड रेज करा तो एक शेयर की पावर सौ शेयर के बराबर है। तो इसको बोला जाता है डिफरेंशियल वोटिंग राइट। जब हम मीटिंग में आएंगे ना एजीएम के अंदर, तब देखेंगे कौन कौन से वोटिंग राइट क्या होता है, कोरम क्या होता है, सारी चीजें वहां पे देखेंगे हम। तो डिफरेंशियल वोटिंग राइट का मतलब एक शेयर इक्वल टू वन वोट, एक शेयर इक्वल टू फाइव वोट, इसको बोला जाता है डिफरेंशियल। और शेयर्स के क्लास तो देखे ही है, सौ वाले होते हैं, बीस वाले होते हैं, दस वाले क्लास होता है। तो सर उनके क्या क्या राइट्स हैं, ये सारी चीजें इसमें पहले से ही मेंशन होगा कि सौ रुपए वाला अगर कोई शेयर है तो उसका वोटिंग राइट होगा पांच शेयर के बराबर, और दस वाले शेयर का वोटिंग राइट एक ही रहेगा, ऐसा कुछ इसमें लिख देंगे। आगे क्या कहता है, procedure to make calls and forfeiture of shares. Sir अगर आपने कॉल जो है जब भी मांगेंगे आपको दस चौदह दिन पहले बता देंगे कि तेरह चौदह दिन पहले आपको इंटीमेट कर देंगे कि चौदह दिन बाद पैसे दे देना, लेकिन आपने चौदह दिन के बाद अगर पैसे नहीं दिए तो हम एक महीने का और वक्त देंगे कि नहीं तो आपके शेयर क्या हो जाएंगे, फोरफीचर। ये सारी बातें कहां लिखी होगी इसके अंदर। अगर इसमें एक महीने बाद फोरफीचर है और कंपनी ने दस दिन बाद ही आपके शेयर फोरफीचर कर लिए तो फिर आपका शेयर फोरफीचर नहीं हो सकता। आप लॉ को चैलेंज कर सकते हो कोर्ट में कि सर इसके ARTICLES OF ASSOCIATION में तो ये लिखा था कि तीस दिन का समय मिलेगा, लेकिन आप तो पंद्रह दिन बाद मेरे शेयर, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो जो इसमें लिखा है ना इसके बियॉन्ड नहीं जा सकता। आगे क्या कहता है, अपॉइंटमेंट ऑफ मैनेजरियल पर्सन, कौन मैनेजर होगा, डायरेक्टर कौन होगा, their rotation of power. Company के अंदर ना डायरेक्टर को एकदम फिक्स नहीं कर दिया जाता, जहां पे एक व्यक्ति ज्यादा दिन तक बैठ जाता है ना वहां पे फ्रॉड होने की संभावना बढ़ जाती है। कभी भी आप सरकारी नौकरी में देखोगे ना तो आपका ट्रांसफर होता ही रहेगा, इधर उधर इधर उधर इधर। क्यों? क्योंकि उनको पता है एक जगह बैठेगा, लोगों के साथ घुल मिल जाएगा, रिश्वत लेना चालू कर देगा। तो इसलिए डायरेक्टर को भी रोटेट करते रहते हैं, भाई तू अब ये डायरेक्टर है तेरे को चेंज कर दिया, पांच साल बाद दूसरा डायरेक्टर लेंगे, फिर पांच साल बाद दूसरा, ताकि उसके अंदर फ्रॉड होने के चांसेस कम हो जाए। तो रोटेशन किस तरीके से होंगे, डायरेक्टर के क्या पावर्स होंगे, डायरेक्टर के क्या ड्यूटीज होंगे, तो एक पूरा चैप्टर ही है आपका डायरेक्टर के नाम से, तो वहां पे इनके पावर ड्यूटी हम अच्छे से देख लेंगे। और क्या हो सकता है सर कंटेंट, देखिए और क्या कंटेंट हो सकता है।
कहता है ट्रांसफर, जो ट्रांसफर करा जाएगा, रूल जो है कहता है ट्रांसफर या transmission of shares issue, transfer और ट्रांसमिशन, अगला चैप्टर जो करने वाले ना शेयर्स वाला, अब दोनों में फर्क क्या है sir? Transfer and transmission of shares. मान लो मिस्टर ए, मिस्टर ए ने अपना शेयर बेच दिया किसको सर? मिस्टर बी को, ये हो गया that is transfer. अब मान लो मिस्टर ए और इसका नॉमिनी है मिस्टर बी, और मिस्टर ए के मरते ही इसका शेयर ऑटोमेटिक किसके पास चला गया? मिस्टर बी के पास। इसको बोलते हैं ट्रांसमिशन। तो ट्रांसफर कितने दिनों में हो जाएगा शेयर, ट्रांसमिशन कितने दिनों में हो जाएगा शेयर, वो कहां पे लिखा होगा? Article of association के अंदर। साथ के साथ इशू सर्टिफिकेट कितने दिनों में कर देंगे, अगर आपने शेयर खरीदा तो कितने दिनों में आपको शेयर सर्टिफिकेट दे देना जरूरी है, ये सब इसमें लिखा होगा। जनरल मीटिंग कब कब हो सकता है, कितनी बार जनरल मीटिंग हो सकता है कंपनी में, ऐसा नहीं कि फालतू फंड में बुला बुला के आप अननेसेसरी की मीटिंग करते रहो। आगे क्या कहता है, common seal of the company का कैसा रहेगा, किस किस स्टैंप की क्या ऑथराइजेशन रहेगी, ये सब किसमें डिसाइड होगा? Article of association में। डिविडेंड कितना मिलेगा, रिजर्व कितना होगा, कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट कितना होगा, accounts and audit, accounts and audit का मतलब अकाउंट्स का ऑडिट किस प्रकार होगा, कौन सा चार्टेड अकाउंटेंट ऑडिट करेगा, इंटरनल ऑडिटर होगा या एक्सटर्नल ऑडिटर होगा, एक्सटर्नल ऑडिटर होगा तो किस प्रकार का ऑडिटर होगा, कंपनी करेगा, इंडिविजुअल करेगा, सब बातें इसके अंदर लिखी होगी। आपके खैर ऑडिट नहीं है, लेकिन हाँ बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट के नाम से एक लॉ के अंदर टॉपिक है जिसको हम कवर करने वाले हैं। Lien of shares, lien of shares का मतलब, लियन का मतलब होता है जब्त कर लेना, लियन का मतलब क्या होता है? जब्त कर लेना। अगर आपने कंपनी के पैसे नहीं दिए तो आपके शेयर्स को लियन कर लिया जाएगा, बोलेगा भाई छीन लेना एक तरीके से, आपके कोई पैसे नहीं दे रहा, आपने उसका मोबाइल छीन लिया कि भाई मेरे पैसे देगा तो तेरे मोबाइल दूंगा मैं, तो आपने मोबाइल के ऊपर क्या करा, लियन लगा लिया। या आपके पास उसका कोई सामान पड़ा हुआ था, आपने बोला भाई मैं तब तुझे वो दूंगा सामान जब तू मेरे पैसे लौटाएगा। तो काइंड ऑफ लियन का मतलब जब्तीकरण होता है। रेम्यूनरेशन ऑफ मैनेजरियल, मैनेजर का क्या रेम्यूनरेशन, क्या सैलरी होगा। इशू रिडम्पशन प्रेफरेंस शेयर कब कब होंगे, कब प्रेफरेंस शेयर को इशू किया जाएगा। Pay commission and fix their rate, underwriter का क्या कमीशन होगा, क्या फिक्स रेट होगा। अंडरराइटर ऑफ शेयर्स वाले अकाउंट्स में तो देखा ही था कि पांच परसेंट और ढाई परसेंट शेयर के केस में मैक्सिमम पांच परसेंट, डिबेंचर के केस में टू पॉइंट फाइव परसेंट। अगर AOA में मैंने लिख दिया कि भैया कोई भी हो दो ही परसेंट देंगे तो दो से ज्यादा हम कमीशन दे ही नहीं सकते। इसके बाद पेइंग इंटरेस्ट आउट ऑफ कैपिटल कितना दिया जाएगा, वाइंडिंग अप देयर कंपनी किस प्रकार होगा। तो बेसिकली क्या है AOA? AOA is a company का पूरा एक आ, मान के चलो कि किस तरीके से क्या काम करेगा, किस पे क्या रूल। मैंने तो आपको सात आठ मेन मेन पॉइंट बताया, आपका एग्जाम में पूछा जा सकता है कि what is the main content of article of association, तो ये पांच छह पॉइंट लिखिए, आपको नंबर मिल जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन कुछ भी नहीं होता भाई, कोई सोचे कि इसको भी एक्सप्लेन करना है, नहीं, बस आपको पॉइंट्स लिखने होते हैं वहां पे कंटेंट के अंदर, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। और अगर मैं बात करूं AOA, तो हर कंपनी का AOA एक जैसा होगा या अलग होगा? केस स्टडी आ सकता है आपका, एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्या एवरी कंपनी का जो AOA होगा वो कॉमन होगा या डिफरेंट होगा? हर किसी का AOA बिल्कुल अलग होता है, इसमें पॉइंट वाइज नहीं होता, पैराग्राफ वाइज होता है, क्योंकि हर कंपनी के रूल एंड रेगुलेशन अलग है। लेकिन हर कंपनी के एमओए में छह पॉइंट ही होंगे क्योंकि वो फिक्स है। लेकिन AOA में कितने पॉइंट होंगे फिक्स? और वैसे भी इसमें पॉइंट वाइज नहीं है, पैराग्राफ वाइज होता है, टॉपिक वाइज सब लिखते हैं। इसको प्रॉपर प्रिंटेड पेपर में रखेंगे इसे, और एक बुकलेट बना के रखेंगे। और ये पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है, ऐसे आप चाहो जाके पढ़ लो इंटरनेट पर तो नहीं मिलेगा, क्योंकि इसके अंदर बड़ी मेन मेन चीजें लिखी हुई है सारी चीजें, ठीक है ना।